अठारवी लोगसभा भारत के अम्रितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुप संकेत साथ्वियों आज हम 24 जून को मिल रहें कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पित हैं जो लोग भारत की लोगतांत्री परंपराओं पे निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवत है कल 25 जून को भारत के लोगतांत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहें भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के संविधान को पूरी तरा नकार दिया गया था संविधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गए थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोग तंत्र को पूरी तरा दबोच दिया गया था इमर्जंसी के यह 50 साल इस संकल्प के हैं हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते हुए भारत के लोगतंत्र लोगतंत्रिक परंपराओं कि रक्षा करते हुए कि देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा कि जो 50 साल पहले की गई थी और लोगतंत्र पर काला धबा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन का लोगतंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्विस दिशागे अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती बव्य विजय है और तब हमारा दाइत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाच्चों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाच्चों का अज विश्वाद दिलाता हूं कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा महनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देख करके आगे चल रहें माने सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेख्षाएं मैं सभी सांसदों से आगरे करूंगा जन हीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जन हीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेख्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान नागरीकों की विपक्ष के नाते उनकी भुमिका की अपेख्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने के अपेख्षा करता है मैं आशा करता हूं कि विपक्ष उस पे खरा उतरेगा साथ्यों सवधन में सामान ने मानवी की अपेख्षा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेख्षा नहीं है कि नकरे होते लोग सप्सक्रंश चाहते हैं लोगन नहीं चाहते हैं एक डेश को एक अच्छे विपक्ष्ठी आवश्रक्ता हैं जिम्मेबार विपक्ष्ठी आवश्रक्ता है और मुझे पक्का विश्वाथ है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानुविकी नाफिशाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विश्षित भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सबका दाइच्व हैं हम मिल करके उस दाइच्व को निभाएंगे जनता का विश्वाथ हम और मजबूत करेंगे पचीश करोर नागरिकों का गरीवी से भार निकलना एक नया विश्वाथ प्यादा करता है कि हम भारत को गरीवी से मुक्त करने में बहुत जल्द सफलता प्राप्त कर सकते हैं और यह मानवजाद की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सो चलीश करोर नागरिकों परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं अब उनको ज्यादा से ज्यादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा यह सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारवी लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्रशासार हो साथियों मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनम्दन करता हूं और अनेक अनेक अपेक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नए अदाईत्व दिया है उसको बखुभी निभाएं समर्प्रण भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों करता हूं